Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम government budget and the economy chapter का जो टॉपिक करने वाले हैं उसका नाम है budgetary deficit. So guys budgetary deficit मतलब क्या होता है? गवर्नमेंट का डेफिशिट, यानी कि गवर्नमेंट जो बजट बनाता है उसमें उसको कहाँ कहाँ घाटा हो गया। तो जो वो घाटा होता है, घाटे का मतलब क्या होता है, यानी कि आपके खर्चे बहुत ज़्यादा है और आपकी इनकम कम है, तो उसे घाटा कहते हैं। सो गाइस सबसे पहले तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए फॉर न्यू मोर वीडियोस। और आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey। अब स्टार्ट करते हैं गाइस। देखो बजटरी डेफिशिट मतलब बजट जो हमने बनाया हमें उसमें घाटा हो रहा है। घाटे का मतलब क्या है, हमारे एक्सपेंस जो है वो ज़्यादा है हमारी इनकम से, तो उसे बजटरी डेफिशिट कहते हैं। अब Government Budget कितने टाइप के बनाती है? दो टाइप के बजट बनाती है, रेवेन्यू बजट और कैपिटल बजट। तो सबसे पहले घाटा हमारा जो होता है गाइज वो होता है रेवेन्यू डेफिशिट। डेफिशिट मीन्स घाटा होना। सो रेवेन्यू डेफिशिट, अब ये क्या है कि हमारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है वो ज़्यादा है रेवेन्यू इनकम से। रेवेन्यू रिसीट अगर हम माइनस करें तो हमारे खर्चे ज़्यादा हैं। लाइक लाइक जैसे अगर मैं बात करूँ एक एग्जांपल के थ्रू, तो गाइस हमारे एक्सपेंडिचर मान लो दस हज़ार करोड़ के हैं, ठीक है, और रेवेन्यू रिसीट जो है वो हमारी नौ हज़ार करोड़ है, ठीक है। तो एक हज़ार करोड़ का हमें क्या हो रहा है, हमें घाटा हो रहा है, रेवेन्यू डेफिशिट कहलाया जाएगा। और ये किस बजट में शो होता है? रेवेन्यू बजट में हमारे शो होता है। रेवेन्यू बजट कौन सा होता है गाइस? जिसमें रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू रिसीट दिखाए जाते हैं, ठीक है। तो इस बजट में हमें घाटा हो रहा है। अब गवर्नमेंट इस घाटे का क्या करेगी? अब पता चल गया गवर्नमेंट को कि भैया हम लोग नुकसान में जा रहे हैं, खर्चे बहुत हो रहे हैं देश में, इनकम नहीं आ रही, तो अब गवर्नमेंट क्या करेगी? तो गाइस सबसे पहले गवर्नमेंट इसको दूर करने के दो उपाय कर सकती है कि या तो भैया अपने खर्चों को कम करो, दस हज़ार है ना, इसे नौ हज़ार पे ले आओ, या फिर अपनी इनकम को बढ़ा दो। दो ही चीज़ें कर सकते हैं ना हम लोग, या तो अपने खर्चे कम करें या अपनी इनकम बढ़ाएं। नॉर्मल बंदा एक ज़िंदगी जो अपने जीता है वो इनकम बढ़ाने से ज़्यादा खर्चे कम कर देता है, यानी कि ये मत करो वो मत करो, ये नहीं सोचता कि कैसे मैं अपने इन खर्चों को पूरा करने के लिए अपनी इनकम सोर्स बढ़ाऊं। तो हमें अपनी इनकम सोर्स पर गाइस काम करना चाहिए कि इनकम बढ़नी चाहिए, खर्चे तो जो होने हैं वो तो होने ही हैं। अब पेट्रोल के दाम अगर सौ के बाहर जाने हैं तो वो जाने ही हैं, इनकम बढ़ाना ही सॉल्यूशन है। लेकिन गवर्नमेंट के पास भी दो ऑप्शन थे, क्या था गाइस, या तो खर्चे कम कर दे या इनकम बढ़ा दे। अब अगर गवर्नमेंट ये करती है तो ठीक हो जाता है, लेकिन अगर हज़ार करोड़ को अब भरपाई करनी है, हज़ार करोड़ को अब हमें कंपेंसेट करना है, तो कैसे करेंगे? तो गवर्नमेंट क्या करती है गाइस, अपने एसेट्स जो है वो बेच देती है, सेल कर देती है अपने एसेट ताकि पैसा आ जाए। तो अपने एसेट को बेच देती है घाटा पूरा करने के लिए।
या फिर गवर्नमेंट बोरो करती है, उधार लेती है गाइस, बोरोइंग्स करेगी। बोरोइंग्स मीन्स उधार लेगी। कहाँ से उधार लेगी? वर्ल्ड बैंक से ले सकती है, आरबीआई से ले सकती है, कमर्शियल बैंक से, कहीं से भी लेगी, लेकिन वो उधार लेके अपने इस घाटे को पूरा करेगी। जब भी ऐसा होता है ना गाइस कि उधार लिया जाता है या एसेट बेचा जाता है, इकॉनमी में इन्फ्लेशन आ जाता है, महंगाई आ जाती है, क्योंकि पैसा इकॉनमी में जनरेट हो जाता है, आ जाता है, तो महंगाई इन्फ्लेशन आ जाती है और गवर्नमेंट एक डेट ट्रैप में फंसती रहती है। मतलब उधार से आप भरपाइयाँ नहीं कर सकते गाइस, हमें उधार ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, हमें इनकम सोर्स बढ़ाना चाहिए। तो गवर्नमेंट या तो अपने एसेट बेचेगी या फिर गवर्नमेंट उधार लेगी, ठीक है, किसे पूरा करने के लिए? अपने रेवेन्यू डेफिशिएट को पूरा करने के लिए। अब चलो ये भी हो गया। अब फिस्कल डेफिशिएट क्या होता है गाइस? अब मैंने आपको बताया कि हमारे दो टाइप के बजट होते हैं, एक होता है रेवेन्यू बजट, दूसरा होता है कैपिटल बजट, राइट। अब जब हमारे दोनों बजट के एक्सपेंडिचर जो है वो ज़्यादा है इनकम से, तो उसे फिस्कल डेफिशिएट कहा जाता है। यानी कि ये जो टोटल एक्सपेंडिचर बोले तो revenue expenditure plus capital expenditure दोनों मिलाकर ज़्यादा आ रहे हैं, तो किससे ज़्यादा आ रहे हैं? टोटल रिसीट से। टोटल रिसीट बोले तो रेवेन्यू रिसीट और कैपिटल रिसीट, ठीक है, और capital receipt but except borrowings. इसमें बोरोइंग्स नहीं लेते क्योंकि हमें जो ये घाटा हुआ हजार करोड़ का, ये हम क्या करेंगे, इसे हम उधार लेंगे पैसा, और उधार लेना किसका पार्ट है गाइस? कैपिटल बजट का। तो वो आपके कैपिटल जो एक्सपेंडिचर होगा, कैपिटल जो रिसीट होगी, उसमें शो हो रहा होगा कि आपने उधार लिया है हजार करोड़ रुपए, ठीक है। तो हमें यहाँ पे वो रिसीट लेनी होती है जो उधारी ना हो, यानी कि आप ऐसे एसेट बेच रहे हो वो आएगा, बिल्कुल आएगा। आप रेवेन्यू रिसीट आ रही है आपको, non tax revenue, tax revenue सब आएगा, यानी कि रेवेन्यू रिसीट तो पूरी आएंगी। कैपिटल रिसीट में से क्या नहीं आएगा? बोरोइंग्स नहीं आएगा। तो टोटल रिसीट का मतलब क्या हुआ? आपका रेवेन्यू रिसीट तो है ही, कैपिटल रिसीट भी है, लेकिन कैपिटल रिसीट का पार्ट होता है बोरोइंग्स, वो नहीं है। इसलिए फिस्कल डेफिशिएट को हम बोरोइंग्स के बराबर मानते हैं। ये एरो बनाने की जगह इक्वल। फिस्कल डेफिशिएट को हम क्या कहते हैं? बोरोइंग्स के बराबर। इससे हमें ये पता चलता है कि हमने टोटल कितना उधार लिया है पैसा। तो अगर मैं आपको एक एग्जांपल करके बताऊं कि भाई अगर हमारा टोटल एक्सपेंडिचर पंद्रह हजार करोड़ का बन रहा है और टोटल रिसीट अभी हमारे पास सिर्फ तेरह हजार करोड़ है, तो दो हजार करोड़ का यानी कि हमने क्या लिया होगा? बोरोइंग्स ली होंगी। समझ आया? That is called fiscal deficit. तो फिस्कल डेफिशिएट मतलब बोरोइंग्स, ठीक है। तो अगर क-, किसी क्वेश्चन में फिस्कल डेफिशिएट गिवन नहीं होता तो बोरोइंग्स को ही फिस्कल डेफिशिएट आप मान सकते हो, क्योंकि वो वही फिगर शो कर रहा होता है, राइट। अब थर्ड चीज गाइस, जो थर्ड हमें घाटा होता है that is called primary deficit. Primary deficit क्या होता है? जो आपका फिस्कल डेफिशिएट आया है, यानी कि जो आपका बोरोइंग्स का अमाउंट आया है, यहाँ पे हमारा बोरोइंग्स का अमाउंट आया था दो हज़ार, करोड़, दो हज़ार रुपये नहीं, दो हज़ार करोड़ रुपए, उसमें से जितनी हमने इंटरेस्ट पेमेंट करी वो माइनस कर देंगे। इंटरेस्ट पेमेंट गाइस क्या होता है, सबसे पहले तो ये समझने की ज़रूरत है। देखो जो भी आप उधार ले रहे हो ना, ये एक डेट ट्रैप में फंसा देता है गवर्नमेंट को। डेट ट्रैप किसे कहते हैं? आपने उधार लिया, उधार के ऊपर now you have to pay interest. Interest pay करना रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का पार्ट है, इंटरेस्ट उसका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है। तो आप अगर कोई भी बोरोइंग्स लेते हो उससे आपका इंटरेस्ट देना ही देना है। हम इंटरेस्ट देते देते, आपने कभी सुना भी होगा ये चीज़ कि कई लोग जो हैं इंटरेस्ट के जाल में फंस जाते हैं। इंटरेस्ट के ऊपर लेट पेमेंट चार्जेस, ये चार्जेस, वो चार्जेस। सो इंटरेस्ट जो है वो सबसे बड़ा जो है हमें एक डेट ट्रैप में फंसा देता है। डेट ट्रैप क्या होता है guys? D E B T trap, यानी कि हम एक उधार के जाल में फंस जाते हैं नाउ, और अगर हमसे इंटरेस्ट पेमेंट के पैसे नहीं है, हम फिर कहीं से उधार लेंगे, इंटरेस्ट पे करेंगे, जहाँ से उधार लिया फिर उसका इंटरेस्ट पे करना होगा, फिर उधार लेंगे। तो जब भी हम उधार लेते हैं तो इंटरेस्ट हमें और ज़्यादा उधार में डालता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें फिस्कल डेफिशिट जो कि बोरोइंग्स होता है उसमें से हमें अपनी इंटरेस्ट पेमेंट माइनस करनी है। इंटरेस्ट पेमेंट सपोज करो हज़ार रुपये है, तो हमें पता चल जाता है कि हज़ार रुपये एक्चुअल में हमारा प्राइमरी डेफिशिट निकला है, ठीक है। यानी कि इंटरेस्ट पेमेंट के लिए भी हमने इवन उधार लिया था। इंटरेस्ट पेमेंट कितना है? हज़ार है, तो जो हमने दो हज़ार रुपये उधार लिया उसमें से हज़ार रुपये की तो हमने इंटरेस्ट पेमेंट करी है। तो एक्चुअल में जो नॉर्मली कंपेंसेट करने के लिए उधार लिया वो कितना लिया? हज़ार रुपये। तो इस तरीके से गाइस हमारे डेफिशिट घाटे निकलते हैं, जो कि बहुत कंसेप्चुअल नॉलेज वाला टॉपिक है, जो कि देश की सच्चाई को दिखाता है, देश किस तरीके से प्रैक्टिकल काम करते हैं उस चीज़ को दिखाता है कि कैसे कैसे घाटों को पूरा किया जाता है और क्यों ऐसा होता है कि गवर्नमेंट जो है एक डेट ट्रैप में फंस जाती है। आप कभी सर्च भी करना गाइस कि इस समय पर गवर्नमेंट पर कितने लोन का अमाउंट चल रहा है। हम लोग तो एक लाख, दो लाख, दस लाख, बीस लाख में फंसे होते हैं, गवर्नमेंट लाखों करोड़ों के लोन में फंसी होती है, यानी कि इतने लाख करोड़ का लोन। ऐसे अभी कुछ टाइम पहले एक पैकेज घोषित हुआ था ना बीस लाख करोड़ का, मुझे नहीं पता कितने लोगों को वो बीस लाख करोड़ का फ़ायदा मिला, लेकिन गवर्नमेंट इस तरीके से इतने सारे लोन में गाइस फंसी होती है। तो आई होप गाइस आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। अगर कोई भी डाउट है इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज करके पूछ सकते हो। बाकी थैंक यू।